Question number 5 के अंदर पूछा गया Which of the following is a irrational number? बहुत खास irrational number वो होते हैं जो square root के अंदर से पूरे-पूरे बाहर ना निकले हैं, वो irrational number होते हैं अब देखिएगा square root हो या cube root हो पूरे-पूरे बाहर ना निकले हैं, बस ये देखना आपको अब ये 45 है ये 196 है square root में और ये 566 है square root में 196 का मतलब होता है ये होता है, square root की अगर बात करें, square root 156 की value होते है 14, या आप ये कह सकते हैं 14 का square root होता है 196 ठीक है, वैसे अगर square root 576 की बात करोगे, तो इसकी value होते है 24 तो ये तो पूरे-पूरे बाहर निकल कर और यह अपने आप में rational number भी है तो यह दोनों तो rational हो गए अच्छा क्यूब रूट क्यूब रूट 27 के अगर बात करेंगे तो यह क्यूब रूट ऐसे दिखाओ यह हो जाएगा 3 का क्यूब क्यूब से क्यूब खतम value आ जाएगी 3 इसे solve करके value आ रही है 3 मतलब यह भी अपने आप में rational number पूछा, irrational number तो irrational हो जाएगा 45 क्यूब कि अगर आप 45 को solve करना चाहोगे तो आप कहोगे 9,5,45 और 9 को कह दो कि 3 root 5 ऐसे रह जाएगा तो यह root 5 जो है यह अपने आप में rational number है irrational की किसी से भी multiply करता हूँ वो number irrational ही हो जाएगा ठीक है किसी का मतलब यह है कि खुद से नहीं करनी है तो आप समझगे ना root 45 is a irrational number 2 second में आपको लगाना यह 2 second में इस से जाधर time ने लगने चाहिए entrance में